Principles of Animal Ecology lecture 116। इस लेक्चर में जो हम जो टॉपिक डिस्कस करेंगे वो है पोल्यूशन एंड इट्स टाइप्स। जैसे ही लफ्ज़ पोल्यूशन हमारे जहन में आता है तो हमारे पास एक ऐसा फिनोमेना जहन में आ जाता है जिसमें कि चेंजेस जो हैं वो इरिवर्सिबल हैं। हम पोल्यूशन को डिफ़ाइन कैसे करते हैं? The presence और introduction into the environment of a substance or a thing that has harmful or poisonous effect, or the addition of any substance in the form of solid, liquid or gas, or any form of energy, whether it's heat, sound or radioactive, to the environment at a rate faster than it can be dispersed, diluted, decomposed, recycled or stored in the some harmless form. इसका मतलब ये हुआ कि हमारी जो एनवायरनमेंट है उसके अंदर किसी भी ऐसी चीज़ का इंट्रोड्यूस हो जाना जो कि फाइनली जो है वो हार्मफुल हो जाए ह्यूमन बींग्स के लिए, दैट इज़ पोल्यूशन। और ये प्रोसेस मोस्टली जो है वो इरिवर्सिबल प्रोसेस है। इसको हम यूँ भी कह सकते हैं कि हमारी इन्वायरमेंट में जो चीज़ एंटर हो रही है वो किसी भी फॉर्म में हो रही है, सॉलिड फॉर्म में हो रही है, लिक्विड फॉर्म में हो रही है, गैस फॉर्म में हो रही है, किसी एनर्जी की फॉर्म में हो रही है, और वो जो है जिस तरह से वो तेज़ी से एंटर हो रही है उतनी ही तेज़ी से वो डीकम्पोज नहीं हो रही, डिस्ट्रॉय नहीं हो रही, इन्वायरमेंट में उसकी डिल्यूशन नहीं हो रही, डीकम्पोजिशन नहीं हो रही, और वो जो है वो रिसाइकल भी नहीं हो रही, वो इन्वायरमेंट के अंदर स्टे कर रही है। तो वो जो स्टे है वो जो है उसका हार्मफुल है। उसकी रिसाइकलिंग, स्टोरेज, डीकम्पोजिशन जो है उसको लेस हार्मफुल फॉर्म में ले आएगी। तो वो प्रोसेस जो है वो बहुत स्लो है, वो ना होने के बराबर है। तो ये जो है वो हमारे इन्वायरमेंट की जो है वो पोल्यूशन है, यानी कि कोई भी चीज़ जो है जो एक अनवांटेड है वो हमारी एनवायरनमेंट में एंटर हो जाए, उसे हम रिसाइकल ना कर सकें, उसे हम डीकम्पोज ना कर सकें, उसे हम लेस हार्मफुल जो है फॉर्म में ना लेकर आ सकें, ये तमाम की तमाम चीज़ें जो हैं वो पोल्यूशन कॉज करती हैं। अब मेजर हमारे पास मेनली कौन कौन सी जो है वो पोल्यूशन की फॉर्म है? तीन जो है वो मेजर पोल्यूशंस की फॉर्म है, जिसमें हमारे पास एयर पोल्यूशन, अब एयर पोल्यूशन एक वास्ट जो है वो एरिया है, उससे रिलेटेड बहुत सारी जो है वो टाइप्स हैं पोल्यूशन की, जिसकी वजह जो है वो एयर पोल्यूशन बनती है। इसी तरह वाटर पोल्यूशन, ये भी जो है वो एक वास्ट जो है वो सब्जेक्ट है, जिसमें कि बहुत सारी और डिफरेंट जो है वो चीज़ें जो है वो वाटर की वजह से जो है वो पोल्यूट हो जाती हैं। इसी तरह लैंड पोल्यूशन है, इसमें भी जो है बहुत सारी और चीज़ें जो हैं वो इस लैंड पोल्यूटेड लैंड की वजह से जो है वो पोल्यूट हो जाती हैं, वो नाकाबिले इस्तेमाल हो जाती हैं।
इसके अलावा बहुत जो आ, हमें लाइटर या कम जो है अब इस वक्त वो हमारे पास लाइट पोल्यूशन है, लिटर पोल्यूशन है, नॉइज़ पोल्यूशन है, प्लास्टिक पोल्यूशन है। लेकिन प्लास्टिक और लिटर जो है वो अब जो है वो बढ़ता चला जा रहा है, क्योंकि प्लास्टिक जो है वो रिसाइकलेबल नहीं है, डिकम्पोजेबल नहीं है। इसी तरह लिटर जो है वो आप उसको रिसाइकल नहीं करते हैं। बहुत सारे जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं वहाँ रिसाइकलिंग जो है वो नहीं होती है। इसी तरह नॉइज़ पोल्यूशन जो है वो बहुत सारी आवाज़ें जो हैं वो नॉइज़ पैदा करती हैं, वो एक ख़ास फ्रीक्वेंसी से जो है वो हट जाती हैं और डेफिनेटली वो हमारी जो ईयर ड्रम है उसको जो है वो इफ़ेक्ट करी हैं। सॉइल कंटेमिनेशन है, बहुत सारी आ, ऐसे आ, जो कि प्लास्टिक या इस किस्म के लिटर जो हैं वो सॉइल को कंटेमिनेट कर रहे हैं, उसकी वजह से बहुत सारी जो सॉइल है उसकी फर्टिलिटी, उसकी जो एक हैयत है वो जो है वो चेंज होती जा रही है। रेडियो एक्टिव कंटेमिनेशन ये जो है वो इक्कीसवीं और बीसवीं सदी का एक तोहफ़ा है कि उसने जो है रेडियो एक्टिव जो एलिमेंट्स हैं या रेडियो एक्टिव जो कंपोनेंट्स हैं वो फ़ज़ा में जो है वो बिखर जाते हैं। और नागासाकी और हिमोशीमा हीरोशीमा के ऊपर जो बम फेंका गया था वो भी एटॉमिक बम था और उसकी जो है वो ताबकारी के असरात जो हैं वो आज तक जो है वो नेशन जापान की जो है वो भुगत रही है। थर्मल पोल्यूशन है, विजुअल पोल्यूशन है, जिसमें थर्मल पोल्यूशन जो आहिस्ता आहिस्ता जो है वो गर्मी बढ़ती जा रही है। हमारे पास विजुअल पोल्यूशन है, हम जो है वो चीज़ों को लेस जो है वो कम देखते हैं, उसके बहुत सारे जो है वो फैक्टर्स हो सकते हैं। तो ये पोल्यूशन के डिफरेंट फॉर्म्स हैं और ये लिंक्ड हैं आइदर एयर पोल्यूशन से, वाटर पोल्यूशन से या जो है वो लैंड पोल्यूशन से।